Hello friends, welcome to study 147। आज की वीडियो में हम भारत की जितनी भी नदियां हैं उनको डिटेल से कवर करेंगे और आसान भाषा के अंदर जितनी भी नदियां हैं उनको कवर करके चलेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं भारत की प्रमुख नदियों को। अफवाह तंत्र, सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये अफवाह तंत्र क्या होता है। तो अफवाह तंत्र शब्द एक क्षेत्र के नदी तंत्र की व्याख्या करता है, जिससे अलग-अलग दिशाओं से छोटी-छोटी धाराएं आकर एक मुख्य धारा यानी कि मुख्य नदी का निर्माण करती है। तो यही कहलाता है अफवाह तंत्र। यानी कि यहाँ पे अलग-अलग दिशाओं से छोटी-छोटी धाराएं आती है और ये धाराएं आकर मुख्य नदी के अंदर मिल जाती है, तो जिससे मुख्य नदी का निर्माण होता है। तो ये सारा तंत्र कहलाता है अफवाह तंत्र। तो I hope आपको अफवाह तंत्र समझ में आ गया होगा। अब आगे हम देखते हैं यहाँ पे कि एस्चुरी यानी जवारमुख और डेल्टा यह क्या होता है। आगे बढ़ने से पहले हम पहले इनको एस्चुरी को और डेल्टा को अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एस्चुरी की। एस्चुरी एक ऐसा क्षेत्र होता है यानी सागर तट पर स्थित आधा बंद खारे पानी का वह क्षेत्र होता है जहां नदियों का ताजा पानी समुद्र के खारे पानी के साथ मिलता है। जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा है कि यहाँ से कोई नदी आ रही है और यह नदी समुद्र के खारे पानी से मिल रही है, तो ये कहलाता है एस्चुरी। यहाँ पे कुछ प्रमुख नदियां हैं जैसे नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, मांडवी नदी। ये सभी नदियां एस्चुरी यानी जवारमुख का निर्माण करती है। नेक्स्ट हम आगे देखते हैं कि ये डेल्टा क्या होता है। तो डेल्टा नदी जहाँ पे सागर में मिल, महासागर में मिलती है, उस जगह नदी के द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी के कारण नदी की धाराएं कई धाराओं में बंट जाती है। जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा है कि यहाँ से एक नदी आ रही है और ये महासागर में मिलने से पहले अलग-अलग प्रकार की विभिन्न धाराओं में बंट जाती है और विभिन्न धाराओं में बंटकर ये त्रिभुजाकार क्षेत्र का निर्माण करती है और ये त्रिभुजाकार क्षेत्र इसे ही कहा जाता है डेल्टा। याद रखना आपको यहाँ पे कि ये जो डेल्टा है यह प्राय उपजाऊ मिट्टी का निर्माण करता है। तो डेल्टा उपजाऊ मिट्टी का निर्माण करता है। कुछ प्रमुख नदियां हैं जो डेल्टा का निर्माण करती है, जैसे गंगा नदी हो गई, ब्रह्मपुत्र नदी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और ये सभी नदियां डेल्टा का निर्माण करती है। तो I hope आपको एस्चुरी और डेल्टा यह अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम आगे देखते हैं कि भारत का जो अफवाह तंत्र है इसको हम दो भागों के अंदर कवर करेंगे। एक तो हो जाएगा हमारे पास में हिमालयी अफवाह तंत्र और एक हो जाएगा प्रायद्वीपीय अफवाह तंत्र।
तो दो भागों में इस चैप्टर को कवर करेंगे, हिमालय अपवाह तंत्र जिसके अंदर हमारे पास में आएगा सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र और एक आ जाएगा ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र में हम मध्य भारत और दक्षिणी भारत की जो प्रमुख नदियां हैं जैसे नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, इन सभी नदियों को अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम हिमालयी अपवाह तंत्र के अंदर सिंधु नदी तंत्र को अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सिंधु नदी तंत्र को। सिंधु नदी, सिंधु नदी तीन देशों से होकर बहती है, चीन, भारत और पाकिस्तान। सिंधु नदी जो है इसका उद्गम होता है तिब्बत में स्थित मानसरोवर झील के निकट से। तो याद रखना है कि सिंधु नदी का उद्गम होता है तिब्बत में स्थित मानसरोवर झील के निकट से और ये आगे बहते हुए भारत के अंदर लद्दाख में दमचोक के पास से यह भारत में प्रवेश करती है और आगे बढ़ते हुए नदी गिलगित से होते हुए दर्दिस्तान के पास से पाकिस्तान में प्रवेश करती है। पाकिस्तान में प्रवेश करने के बाद में यह नदी कराची के पूर्व से होते हुए अरब सागर में जाकर मिल जाती है। तो याद रखना है सिंधु नदी के बारे में कि इसका उद्गम यह तो होता है मानसरोवर झील के निकट और यह उत्तर पश्चिमी दिशा से बहते हुए नदी भारत के अंदर लद्दाख के जम दमचोक के पास से ये प्रवेश करती है और आगे चलते हुए गिलगित से होते हुए दर्दिस्तान के पास से पाकिस्तान में प्रवेश करती है, फिर कराची के पूर्व से होते हुए यह अरब सागर में जाकर गिर जाती है। सिंधु नदी, इसकी कुल लंबाई है 2880 किलोमीटर। तो याद रखना इसकी कुल लंबाई है 2880 किलोमीटर। आगे हम देखते हैं कि जो सिंधु नदी है, इसी सिंधु नदी पर भारत का जो लेह शहर है यह दाएं तट पर स्थित है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लें कि सिंधु नदी के दाएं तट पर कौन सा शहर स्थित है, तो यह है भारत का लेह शहर। नेक्स्ट है सिंधु नदी, इसकी पांच प्रमुख सहायक नदियां हैं। एक तो है चेनाब नदी, झेलम नदी, रावी, व्यास और सतलज। यह है पांच प्रमुख सिंधु नदी की सहायक नदियां। अब इन नदियों को एक एक करके हम डिस्कस करेंगे क्योंकि ये एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। सबसे पहले हम बात करेंगे चेनाब नदी के बारे में। ध्यान रखना है जो चेनाब नदी है यह सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। तो सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है चेनाब नदी और इसका उद्गम होता है हिमाचल प्रदेश के के ट्वेल्व लारा दर्रे से, यानी बारह लाचा दर्रा या फिर के ट्वेल्व लारा दर्रा, इसी से होता है चेनाब नदी का उद्गम। ध्यान रखना है जो चेनाब नदी है इसका निर्माण दो नदियों से होता है, एक तो होता है अपने पास में चंद्रा नदी और एक है भागा नदी। तो याद रखना है चंद्रा नदी और भागा नदी से इसका निर्माण होता है, इसीलिए जो चेनाब नदी है इसे चंद्रभागा नदी के नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि चंद्रभागा नदी के नाम से किसे जाना जाता है, तो ये जाना जाता है चेनाब नदी को।
चेनाब नदी ये पाकिस्तान में जाकर सिंधु नदी से मिल जाती है, लेकिन ये सिंधु नदी से मिलने से पहले इस नदी के अंदर झेलम नदी, रावी नदी, सतलज, ब्यास ये सभी नदियाँ आकर मिलती है। अब आगे हम देखते हैं कि कौन सी नदी कहाँ पे आकर मिलती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं झेलम नदी की। झेलम नदी, झेलम नदी का उद्गम कश्मीर घाटी के बेरीनाग के निकट से होता है और ये नदी 170 किलोमीटर भारत पाकिस्तान का सीमा का निर्माण करते हुए पाकिस्तान के जंग के निकट यह चेनाब नदी के अंदर जाकर मिल जाती है। तो पाकिस्तान के निकट जो जंग है वहां पे जाके ये चेनाब नदी में मिल जाती है। नेक्स्ट है रावी नदी। रावी नदी का जो उद्गम है यह हिमाचल प्रदेश के रोहतांग दर्रे से होता है और रोहतांग दर्रे से निकलकर यह कश्मीर तथा पंजाब से होते पाकिस्तान के जंग के निकट चेनाब नदी में मिल जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे सतलज नदी की। सतलज नदी, इसका उद्गम होता है तिब्बत के राक्षस ताल से। तो याद रखना है तिब्बत का जो राक्षस ताल है यहीं से होता है सतलज नदी का उद्गम और सतलज नदी राक्षस ताल से निकलकर यह सिंधु नदी के समानांतर बहती हुई हिमाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। आगे पंजाब से होते हुए यह पाकिस्तान के बहावलपुर में चेनाब नदी में जाकर मिल जाती है। तो याद रखना है जो सतलज नदी है यह पाकिस्तान का यहाँ पे स्थित है बहावलपुर, यहाँ पे जाके ये चेनाब नदी में मिल जाती है। ध्यान रखना आपको जो सतलज नदी है इसका उद्गम भारत के बाहर होता है। तो भारत के बाहर तिब्बत के राक्षस ताल से सतलज नदी का उद्गम होता है। यहीं पे आपको एक इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है कि चेनाब में मिलने से पहले इसमें व्यास नदी आकर मिलती है। तो सतलज नदी के अंदर व्यास नदी आकर मिलती है। नेक्स्ट हम देखते हैं व्यास नदी को। व्यास नदी, इसका उद्गम होता है हिमाचल प्रदेश के रोहतांग दर्रे से। तो याद रखना एक तो रावी नदी और एक व्यास नदी, इन दोनों का उद्गम हिमाचल प्रदेश के रोहतांग दर्रे से होता है। यहाँ से ये नदी निकलकर व्यास नदी हिमाचल प्रदेश के कुल्लू घाटी में बहते हुए पंजाब के हरिके में ये सतलज नदी से मिल जाती है। नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं कि जो ये पंजाब का हरिके क्षेत्र है, जहाँ पे हमने देखा था कि व्यास नदी और सतलज नदी, इन दोनों का यहाँ पे संगम हो रहा था, वह क्षेत्र था पंजाब का हरिके क्षेत्र। और पंजाब के इसी हरिके क्षेत्र से देश की सबसे लंबी नहर निकलती है, जो है इंदिरा गांधी नहर। तो याद रखना है, देश की सबसे लंबी नहर इंदिरा गांधी नहर, यह व्यास और सतलज नदी जहाँ पे संगम होती है वह क्षेत्र है हरिके क्षेत्र पंजाब, जहाँ से निकलती है इंदिरा गांधी नहर, और यह पंजाब और राजस्थान से होकर गुजरती है। याद रखना है यहाँ पे कि जो व्यास ये इंदिरा गांधी नहर है, इसकी कुल लंबाई राजस्थान के अंदर है 470, जो कि सबसे अधिक है।
नेक्स्ट हम आगे देखते हैं यहाँ पे कि ध्यान देना है, यहाँ पे एक होता है पंचनद नदी। तो पंचनद नदी इसका निर्माण होता है पाकिस्तान के बहावलपुर में, जब सतलज नदी चेनाब नदी से मिलती है। तो याद रखना है कि जब सतलज नदी इस चेनाब नदी से मिलती है तो इस जगह पे होता है पंचनद नदी का निर्माण। ये पंचनद नदी क्या होती है कि इसमें झेलम, चेनाब, रावी, व्यास और सतलज, इन पाँचों नदियों का संगम होता है बहावलपुर क्षेत्र के अंदर, जो कि पाकिस्तान के अंदर स्थित है। और यहीं पे ये पाँचों नदियाँ मिलकर बनाती है पंचनद नदी का निर्माण। और ये पंचनद नदी फिर सिंधु नदी से मिलने से पहले 45 किलोमीटर तक ये पाँचों नदियाँ एक साथ होकर बहती है। तो याद रखना है पाकिस्तान के बहावलपुर में जब सतलज नदी चेनाब नदी से मिलती है तो ये चेनाब में मिलकर पंचनद नदी का निर्माण करती है। यानी कि सिंधु में मिलने से पहले ये पंचनद नदी जो है ये 45 किलोमीटर तक पाँचों नदियाँ एक साथ होकर बहती है और उसके बाद में ये सिंधु नदी में मिल जाती है और सिंधु नदी में मिलकर ये अरब सागर में जाकर गिर जाती है। तो ये था अपना सिंधु नदी तंत्र। अब सिंधु नदी तंत्र में अपन को एक और बात याद रखनी है कि जैसे ये जितने भी नदियाँ हैं ये सभी भारत में से होकर बह रही है। अब यदि भारत चाहे तो इन सभी नदियों का पानी यहीं पे रोक ले तो पाकिस्तान के पास में पानी नहीं पहुंचेगा। तो इसी के लिए एक हुआ था सिंधु जल समझौता, और सिंधु जल समझौता ये हुआ था सन 1960 के अंदर। तो याद रखना है पानी के वितरण के लिए सन 1960 के अंदर भारत और पाकिस्तान के बीच में एक संधि हुई थी। इस समझौते के अनुसार तीन पूर्वी नदियाँ व्यास नदी, रावी नदी और सतलज, यानी एक तो होगी व्यास नदी, एक हो गई अपने पास में रावी नदी और एक हो गई सतलज नदी। इनका नियंत्रण तो अपने देश भारत के पास में रहेगा, लेकिन तीन पश्चिमी जो नदियाँ है सिंधु नदी, चेनाब नदी और झेलम नदी, यानी सिंधु नदी, झेलम नदी और चेनाब नदी, इन तीन नदियों का नियंत्रण रहेगा पाकिस्तान के पास में। तो यह था सिंधु जल समझौता जो कि हुआ था भारत और पाकिस्तान के मध्य 1960 में, और ये हुआ था विश्व बैंक की मध्यस्थता के अंदर, जिसमें तीन पूर्वी नदियाँ व्यास, रावी और सतलज, इनका नियंत्रण तो भारत के पास में रहेगा, जबकि तीन पश्चिमी नदियों का नियंत्रण रहेगा जो कि है सिंधु, चेनाब, झेलम, इनका नियंत्रण रहेगा पाकिस्तान के पास में। नेक्स्ट हम आगे देखते हैं गंगा नदी तंत्र को। तो सिंधु नदी तंत्र को अच्छे से डिस्कस किया है, आई होप आपको अच्छा लगा होगा। आगे हम देखते हैं गंगा नदी तंत्र को। तो गंगा नदी तंत्र, तो गंगा नदी यह भारत की सबसे लंबी नदी है। याद रखना है भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा नदी। इसकी कुल लंबाई तो है 2525 किलोमीटर, लेकिन यदि भारत के अंदर पूछ ले कि भारत में इसकी लंबाई क्या है, तो भारत में इसकी लंबाई है दो हज़ार इकहत्तर किलोमीटर।
तो दो हज़ार इकहत्तर किलोमीटर यह तो भारत के अंदर लंबाई है, शेष बाकी लंबाई है बांग्लादेश के अंदर। नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं कि एक तो है सतोपंथ हिमानी, तो एक तो है सतोपंथ हिमानी, यहाँ से तो निकलती है अलकनंदा नदी, यानी जो ये अलकनंदा नदी है यह निकलती है सतोपंथ हिमानी से। और एक है गोमुख, गोमुख से निकलती है भागीरथी नदी। तो जो गोमुख है यहाँ से निकलती है भागीरथी नदी, और भागीरथी नदी और अलकनंदा नदी ये दोनों आके देवप्रयाग के अंदर एक जगह मिल जाती है। और देवप्रयाग में भागीरथी नदी और अलकनंदा नदी दोनों जिस जगह एक जगह मिलती है वहां पे मिलने के बाद में ये गंगा नदी का निर्माण करती है। तो याद रखना है, भागीरथी नदी और अलकनंदा नदी यह देवप्रयाग में मिलती है और यहाँ पे मिलके ये गंगा नदी का निर्माण करती है। यहाँ पे जो अलकनंदा नदी है इसकी प्रमुख दो सहायक नदियां हैं, एक तो है पिंडारी नदी और एक है मंदाकिनी नदी। सबसे पहले हम बात करते हैं पिंडारी नदी की। पिंडारी नदी यह जब अलकनंदा में मिलती है तो यह मिलती है कर्णप्रयाग के अंदर। तो याद रखना है पिंडारी नदी और अलकनंदा नदी यह दोनों कर्णप्रयाग के अंदर मिलती है, जबकि मंदाकिनी नदी और अलकनंदा नदी यह मिलती है रुद्रप्रयाग के अंदर। तो आपको इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है कि अलकनंदा और पिंडारी तो मिलती है कर्णप्रयाग में, जबकि मंदाकिनी और अलकनंदा मिलती है रुद्रप्रयाग के अंदर। यहीं पे आपको इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है कि एक है धौली गंगा, तो धौली गंगा और अलकनंदा यह मिलती है विष्णु प्रयाग के अंदर। नेक्स्ट है प्रसिद्ध जो केदारनाथ का मंदिर है यह है मंदाकिनी नदी के तट पर। तो जो मंदाकिनी नदी है इसी के तट पर स्थित है प्रसिद्ध केदारनाथ का मंदिर, और जो बद्रीनाथ का मंदिर है यह है अलकनंदा नदी के तट पर। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है आपको कि बद्रीनाथ मंदिर यह अलकनंदा नदी के तट पर है, केदारनाथ मंदिर है मंदाकिनी नदी के तट पर। धौली गंगा और अलकनंदा विष्णु प्रयाग में मिलती है, पिंडारी और अलकनंदा मिलती है कर्णप्रयाग के अंदर। फिर है मंदाकिनी और अलकनंदा मिलती है रुद्रप्रयाग में। फिर आगे चल के ये भागीरथी और अलकनंदा यह मिलती है देवप्रयाग के अंदर, और देवप्रयाग में मिलने के बाद में यहाँ से बन जाती है गंगा नदी। नेक्स्ट हम आगे देखते हैं गंगा नदी तंत्र को। तो गंगा नदी तंत्र यह उत्तराखंड से निकली गंगा उत्तर प्रदेश बिहार से होते हुए पश्चिम बंगाल तक बहती है। पश्चिमी बंगाल के अंदर फरक्का पर ये दो धाराओं में बंट जाती है। तो याद रखना है पश्चिम बंगाल के फरक्का में ये दो धाराओं में बंट जाती है, हुगली और मुख्य धारा है भागीरथी।
तो याद रखना है, उत्तराखंड से निकलती है, फिर ये उत्तर प्रदेश से होते हुए बिहार और बिहार से होते हुए फिर ये पश्चिमी बंगाल के अंदर बहती है। पश्चिम बंगाल के फरक्का के अंदर, जैसे ये पश्चिम बंगाल के फरक्का के अंदर पहुंचेगी, यहाँ से ये दो धाराओं में बट जाती है। एक तो हो जाती है हुगली नदी और एक है मुख्य धारा भागीरथी नदी। और जो भागीरथी नदी है ये आगे जाकर बांग्लादेश के अंदर प्रवेश करती है और जैसे ही बांग्लादेश में ये प्रवेश करती है इसका नाम हो जाता है पद्मा। आगे जाके ये पद्मा नदी जो है ब्रह्मपुत्र नदी से मिल जाती है। एक बार वापस से डिस्कस करते हैं कि जो गंगा नदी है ये उत्तराखंड से निकलती है और उत्तर प्रदेश से होते हुए ये बिहार से होते हुए पश्चिम बंगाल के अंदर, पश्चिम बंगाल में ये फरक्का पर दो धाराओं में विभाजित हो जाती है। एक का नाम तो है हुगली और एक का नाम हो जाएगा भागीरथी। जो भागीरथी धारा है ये होती है मुख्य धारा और जो भागीरथी धारा है यही आगे जाके ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है। जैसे यह बांग्लादेश में प्रवेश करती है इसका नाम हो जाता है पद्मा। और जब पद्मा नदी आगे चलकर ब्रह्मपुत्र नदी से मिलती है, ब्रह्मपुत्र नदी जिसे बांग्लादेश के अंदर जमुना नदी के नाम से जाना जाता है, तो पद्मा नदी जब ब्रह्मपुत्र नदी से मिलती है तो जहाँ पे ये दोनों नदियां मिलती है, दोनों नदियों के मिलने के बाद में एक संयुक्त नदी बन जाती है। इस संयुक्त नदी को कहा जाता है मेघना नदी और यह मेघना नदी आगे जाके बंगाल की खाड़ी के अंदर जाके गिर जाती है। तो याद रखना है कि भागीरथी नदी यह बांग्लादेश में मुख्य धारा के रूप में प्रवेश करती है, जहां पे इसे पद्मा नदी के नाम से जाना जाता है। और यही पद्मा नदी आगे बढ़ते हुए पद्मा ब्रह्मपुत्र में, और जो ब्रह्मपुत्र है इसे बांग्लादेश में जमुना नदी के नाम से जाना जाता है, में मिल जाती है। और जहां पे ये ब्रह्मपुत्र नदी और जो पद्मा नदी है ये संयुक्त रूप से मिलती है, उसे कहा जाता है मेघना। और यही मेघना नदी आगे चलकर बंगाल की खाड़ी के अंदर गिर जाती है। तो आपको गंगा नदी तंत्र ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम आगे यहाँ पे कुछ बात करते हैं इंपॉर्टेंट बात, जैसे कि ये जो गंगा नदी तंत्र है, तो गंगा नदी तंत्र की बहुत सी सहायक नदियां हैं, जिसमें यमुना नदी, कोसी नदी, सोन नदी, गोमती नदी, दामोदर, घाघरा जिसे सरयू नदी भी कहते हैं, गंडक और रामगंगा। यह है गंगा नदी की बहुत सी सहायक नदियां। अब इनको अच्छे से डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं यमुना नदी। तो यमुना नदी यह गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है और यह उत्तराखंड के बदरपुर चोटी पर स्थित यमुनोत्री हिमानी से निकलती है। तो याद रखना है यमुना नदी के बारे में कि यह गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है और यह उत्तराखंड के बदरपुर चोटी पर स्थित यमुनोत्री हिमानी से निकलती है। नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो यमुना नदी है यह उत्तराखंड से हरियाणा, फिर दिल्ली, उत्तर प्रदेश में बहते हुए प्रयागराज से होते हुए ये गंगा नदी में जाके मिल जाती है। तो याद रखना है कि जो यमुना नदी है यह उत्तराखंड से हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश में बहते हुए प्रयागराज, इलाहाबाद में गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट बात याद रखनी है कि यमुना नदी जो है इसका प्राचीन नाम है कालिंदी नदी। रेलवे के एग्जाम में पूछा गया है कि कालिंदी नदी के नाम से किस नदी को जाना जाता है, तो यह जाना जाता है यमुना नदी को। नेक्स्ट है, यमुना नदी की बहुत सी सहायक नदी है जिसमें प्रमुख है चंबल नदी, बेतवा नदी और केन नदी। तो याद रखना है इसकी बहुत सी सहायक नदी है चंबल, बेतवा और केन। नेक्स्ट हम यमुना नदी की जो सहायक नदी है इनको डिस्कस करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम करेंगे चंबल नदी को। चंबल नदी यह मध्य प्रदेश के इंदौर में स्थित महू क्षेत्र के जनापाव पर्वत से निकलती है और उत्तर मध्य भाग में बहते हुए यह नदी राजस्थान से होकर उत्तर प्रदेश के इटावा में यमुना नदी से मिल जाती है। तो याद रखना है उत्तर प्रदेश का जो इटावा है यहाँ पे यह यमुना नदी से मिल जाती है। इसकी कुल लंबाई है नौ सौ पैंसठ किलोमीटर। नेक्स्ट हम बात करते हैं बेतवा नदी की। बेतवा नदी यह मध्य प्रदेश के भोपाल से निकलते हुए उत्तर पूर्वी दिशा में बहते हुए यह उत्तर प्रदेश के हमीरपुर में यमुना नदी से मिल जाती है। तो याद रखना है उत्तर प्रदेश के हमीरपुर में ये यमुना नदी से मिल जाती है। नेक्स्ट है, ध्यान रखना है यहाँ पर आपको कि प्रसिद्ध स्थान जो सांची है, तो सांची का जो स्थान है यह बेतवा नदी के किनारे पर स्थित है। तो इम्पोर्टेंट बात है याद रखनी है कि जो प्रसिद्ध स्थान सांची है यह बेतवा नदी के किनारे पर स्थित है और सांची के अंदर कई बौद्ध स्मारक है। सांची का जो स्तूप है यह अशोक ने तीसरी शताब्दी में बनाया था। नेक्स्ट हम बात करते हैं कोसी नदी के बारे में। जो कोसी नदी है यह नदी नेपाल में हिमालय से निकलती है और बिहार में प्रवेश करती है। तो याद रखना है कोसी नदी यह नेपाल में हिमालय से निकलती है और यह बिहार में प्रवेश करती है। यह जो कोसी नदी है यह प्राय अपना मार्ग बदलने के कारण चर्चा में रहती है। इसमें आने वाली बाढ़ से बिहार में अधिक मात्रा में तबाही देखने को मिलती है, इसीलिए कोसी नदी को बिहार का शोक कहते हैं। तो याद रखना है एग्जाम में पूछा गया है कि बिहार का शोक किस नदी को कहते हैं, तो यह कहते हैं कोसी नदी को। यह नदी बिहार के कटिहार में गंगा नदी से मिल जाती है। तो बिहार का जो कटिहार क्षेत्र है यहाँ पे आके ये गंगा नदी के अंदर मिल जाती है। नेक्स्ट है यहाँ पे दामोदर नदी। दामोदर नदी यह झारखंड के छोटा नागपुर पठार से निकलती है। तो याद रखना है कि झारखंड के छोटा नागपुर पठार से निकलती है दामोदर नदी और यह पश्चिम में बहते हुए ये हुगली नदी में जाकर मिल जाती है।
इसी नदी में अचानक बाढ़ आने के कारण इसे बंगाल का अभिशाप कहते हैं। तो याद रखना है, बंगाल का अभिशाप यह कहते हैं दामोदर नदी को। यहीं पे आपको एक और इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है कि प्रदूषण के कारण इस नदी को जैविक मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है। आईएएस के एग्जाम में पूछा गया है कि जैविक मरुस्थल के नाम से किस नदी को जाना जाता है, तो यह जाना जाता है दामोदर नदी को। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बातें आपको याद रखनी है। एक तो है कि बिहार का शोक किस नदी को कहते हैं, तो यह तो कहते हैं कोसी नदी को, और बंगाल का अभिशाप यह कहते हैं दामोदर नदी को। नेक्स्ट हम बात करते हैं गोमती नदी का। तो गोमती नदी, इसका उद्गम होता है उत्तर प्रदेश के पीलीभीत स्थित गोमत ताल से, और जो गोमत ताल है इसे फुलहर झील के नाम से भी जाना जाता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि फुलहर झील किसे कहते हैं, तो यह कहते हैं गोमत ताल को। यह नदी गंगा नदी की एकमात्र ऐसी सहायक नदी है जिसका उद्गम मैदान से होता है। तो याद रखना है गोमती नदी के बारे में इंपॉर्टेंट जानकारियां कि इसका उद्गम उत्तर प्रदेश के पीलीभीत में स्थित गोमत ताल से होता है, जिसे फुलहर झील के नाम से भी जाना जाता है। और एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि गंगा नदी की एकमात्र ऐसी सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान से होता है, तो यह हो जाएगा गोमती नदी। नेक्स्ट है सोन नदी। सोन नदी जो है इसका उद्गम होता है मध्य प्रदेश के अमरकंटक नामक स्थान से, और यहाँ से ये नदी निकलते हुए उत्तर की ओर बहते हुए पटना के निकट गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। तो याद रखना है जो सोन नदी है यह मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलती है और उत्तर की ओर बहते हुए ये पटना के निकट गंगा नदी में जाके मिल जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात की कि एक तो है सोन नदी और एक है यमुना नदी। इन दोनों के बीच में जल विभाजन का कार्य करती है कैमूर की पहाड़ी। तो ये जो कैमूर की पहाड़ी है यह एक तो इस यमुना नदी और सोन नदी, इन दोनों के मध्य में जल विभाजन का कार्य करती है कैमूर की पहाड़ियां। नेक्स्ट है, इसके अलावा गंगा की कुछ सहायक नदियां और है जो कि है घाघरा, जिसे सरयू नदी के नाम से जाना जाता है, और एक है गंडक नदी जो कि गंगा के बाएं तट पर आकर मिलती है। नेक्स्ट हम याद करते हैं यहाँ पे कुछ गंगा नदी से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट, जिसमें सबसे पहला है कि कौन सी नदी गंगा के दाएं तट पर आकर मिलती है और कौन सी नदी गंगा नदी के बाएं तट पर आकर मिलती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गंगा नदी के दाएं तट पर। तो गंगा नदी के दाएं तट पर एक तो मिलती है यमुना नदी, सोन नदी और टोंस नदी। ये तीन नदियां है गंगा नदी के दाएं तट की नदियां। और बाएं तट की नदियों की बात करें तो इसमें हो जाएगा गोमती नदी, गंडक नदी, घाघरा नदी और कोसी नदी। तो याद रखना है एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि गंगा नदी के दाएं तट की नदी कौन सी है और बाएं तट की नदियां कौन सी हैं। तो दाएं तट की पूछे तो यह है यमुना नदी, सोन, टोंस, और बाएं तट में हो जाएगा गोमती, गंडक, घाघरा और कोसी नदी।
नेक्स्ट है गंगा नदी, इसको 2008 में राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया और गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर है कानपुर। तो याद रखना है 2008 में तो इसे राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया और गंगा नदी के किनारे बसा हुआ सबसे बड़ा शहर है कानपुर। गंगा नदी के प्रवाह का क्रम है, यह सबसे पहले उत्तराखंड में बहते हुए उत्तर प्रदेश, फिर बिहार और पश्चिम बंगाल के अंदर प्रवेश करती है। पश्चिम बंगाल से होते हुए ये बांग्लादेश और बांग्लादेश से होते हुए ये फिर बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। नेक्स्ट हम कवर करते हैं ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र को। सिंधु नदी तंत्र और गंगा नदी तंत्र को अच्छे से डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट है ब्रह्मपुत्र नदी। याद रखना है ब्रह्मपुत्र नदी ये तिब्बत, भारत और बांग्लादेश से होकर बहती है। यह नदी तिब्बत के मानसरोवर झील के निकट से निकलती है। तो याद रखना है तिब्बत की जो मानसरोवर झील है इसके निकट से निकलती है ब्रह्मपुत्र नदी। नेक्स्ट है ब्रह्मपुत्र नदी, सतलज नदी और सिंधु नदी, ये सभी नदियां तिब्बत के मानसरोवर के पास से निकलती है। तो इंपॉर्टेंट बात है कि एक तो ब्रह्मपुत्र नदी, सतलज नदी और सिंधु नदी, ये तीनों नदियां तिब्बत के मानसरोवर के पास से निकलती है। तिब्बत से निकलने वाले इस ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में यरलुंग जंगबो के नाम से जाना जाता है या फिर सांगपो के नाम से जाना जाता है। तो याद रखना है एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि यरलुंग जंगबो के नाम से या फिर सांगपो के नाम से किस नदी को जाना जाता है, तो यह जाना जाता है ब्रह्मपुत्र नदी को। ब्रह्मपुत्र नदी जब भारत में असम घाटी में प्रवेश करती है तो इसे ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। लेकिन यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है कि जो ब्रह्मपुत्र नदी है इसको अरुणाचल प्रदेश में दिहांग के नाम से जाना जाता है। तो अरुणाचल प्रदेश में दिहांग के नाम से जाना जाता है, यह जाना जाता है ब्रह्मपुत्र नदी को। जबकि यरलुंग जंगपो के नाम से या फिर सांगपो के नाम से जाना जाता है तिब्बत के अंदर ब्रह्मपुत्र नदी को। ब्रह्मपुत्र नदी यह असम घाटी में बहते हुए यह नदी बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जहां इसे जमुना के नाम से जाना जाता है। यानी जो ब्रह्मपुत्र नदी जैसे बांग्लादेश में प्रवेश करती है इसका नाम हो जाता है जमुना नदी। फिर ये आगे जाके बांग्लादेश में यह नदी गंगा, जिसे पद्मा नदी के नाम से जाना जाता है, उससे मिल जाती है और गंगा और ब्रह्मपुत्र के मिलने के बाद में इसे जाना जाता है मेघना नदी के नाम से। जैसा कि अभी हमने लास्ट गंगा नदी तंत्र के अंदर डिस्कस किया था कि जो गंगा नदी है यह पश्चिमी बंगाल के अंदर आके फरक्का के अंदर एक तो हुगली नदी और एक भागीरथी नदी के अंदर विभाजित हो जाती है और ये भागीरथी नदी जब बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो इसका नाम हो जाता है पद्मा नदी। तो जैसे भागीरथी नदी बांग्लादेश में प्रवेश करती है इसका नाम हो जाता है पद्मा नदी। और यहाँ से आ रही है ब्रह्मपुत्र नदी और ब्रह्मपुत्र नदी जैसे ही बांग्लादेश में प्रवेश करती है इसका नाम हो जाता है जमुना।
तो जमुना नदी और पद्मा नदी जिस जगह मिलती है वहां पे मिलने के बाद में इसका संयुक्त रूप से नाम हो जाता है मेघना। और मेघना नदी आगे चल के आगे चलती है और आगे चलने के बाद में विश्व का सबसे बड़े डेल्टा का निर्माण करती है, जिसका नाम है सुंदरवन डेल्टा। तो आगे चल के ये सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती है और डेल्टा का निर्माण करने के बाद में ये बंगाल की खाड़ी में जाके गिर जाती है। तो यह था ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। नेक्स्ट हम देखते हैं ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र की प्रमुख सहायक नदियां, जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जितनी भी नदियां हैं उन सभी को याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि ब्रह्मपुत्र की कौन कौन सी सहायक नदियां हैं। तो एक तो जाएगी तीस्ता नदी, सुबनसिरी, कमेंग, मानस, दिबांग, लोहित, बराक और कपिली। यह है ब्रह्मपुत्र की प्रमुख सहायक नदियां, जिसमें याद रखना है तीस्ता, सुबनसिरी, कमेंग, मानस और दिबांग। यह तो है दाएं तट की नदियां, और लोहित, बराक, दिबांग यह बाएं तट की नदियां है। नेक्स्ट है ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, जिसमें सबसे पहले तीस्ता नदी जो है इसका उद्गम सिक्किम से होता है। तो सिक्किम यहाँ से होता है तीस्ता नदी का उद्गम। यह पश्चिम बंगाल से होते हुए बांग्लादेश में प्रवेश करती है और वहां पे इसे ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है लोहित नदी, इसको खून की नदी के नाम से भी जाना जाता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लें कि खून की नदी के नाम से किसे जाना जाता है, तो यह जाना जाता है लोहित नदी को। नेक्स्ट है बराक नदी, और जो ये बराक नदी है यह मणिपुर की पहाड़ियों से निकलती है। मणिपुर से मिजोरम, असम से होते हुए यह बांग्लादेश में प्रवेश करती है और मेघना नदी में जाकर मिल जाती है। तो यह थी बराक नदी। नेक्स्ट है ब्रह्मपुत्र नदी। तो ब्रह्मपुत्र नदी गंगा नदी के साथ मिलकर विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा सुंदरवन डेल्टा का निर्माण की थी। जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया था कि ब्रह्मपुत्र नदी गंगा नदी के साथ मिलकर विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा बनाती है, जो है सुंदरवन का डेल्टा। तो याद रखना है ब्रह्मपुत्र नदी विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली द्वीप जो कि असम के अंदर स्थित है, यह मनाती है। तो अभी तक हमने सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र को अच्छे से कवर किया है। आगे हम कवर करते हैं प्रायद्वीपीय नदी तंत्र में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रायद्वीपीय नदी तंत्र। हिमालयी नदी तंत्र की तुलना में जो प्रायद्वीपीय नदी तंत्र है यह बहुत अधिक पुराना है। नेक्स्ट है दक्षिण भारत की नदियां प्राय वृक्षनुमा होती है। तो याद रखना है दक्षिण भारत की जो नदियां हैं उनका अपवाह तंत्र होता है वृक्षनुमा।
प्रायद्वीपीय नदियों के अपवाह तंत्र में हम नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, माही नदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, महानदी आदि नदियाँ आती है प्रायद्वीपीय नदियों के अपवाह तंत्र में। अरब सागर में गिरने वाली नदियों की बात करें तो यह हो जाएगी नर्मदा नदी, ताप्ती नदी और माही नदी। तो याद रखना है माही नदी हो गई, नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, ये सभी गिरती है अरब सागर में। जबकि बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों की बात करें तो ये हो जाएगी गोदावरी नदी, कृष्णा नदी, कावेरी और महानदी। ये सभी नदियाँ गिरती है बंगाल की खाड़ी में। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले नर्मदा नदी की। तो जो नर्मदा नदी है यह मध्य प्रदेश के अमरकंटक से इसकी उत्पत्ति होती है। तो याद रखना है मध्य प्रदेश के अमरकंटक से नर्मदा नदी की उत्पत्ति होती है, जो पश्चिम की ओर बहते हुए 132 किलोमीटर की दूरी तय कर खंबात की खाड़ी और अरब सागर में जाकर मिल जाती है। तो याद रखना है नर्मदा नदी के बारे में कि इसकी उत्पत्ति होती है अमरकंटक की पहाड़ी से। नर्मदा नदी यह उत्तर में तो विंध्याचल पर्वत और दक्षिण में है एक सतपुड़ा पर्वत, इनके बीच यानी ब्रंस घाटी से होकर बहती है। तो याद रखना है उत्तर में तो विंध्याचल पर्वत और दक्षिण में है सतपुड़ा, इनके मध्य से यानी ब्रंस घाटी से होकर बहती है नर्मदा नदी। नेक्स्ट है यह नदी मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है। तो याद रखना है नर्मदा नदी यह मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है और इसे मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी कहते हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लें कि मध्य प्रदेश की जीवन रेखा किस नदी को कहते हैं, तो ये कहते हैं नर्मदा नदी को। नर्मदा नदी की प्रमुख सहायक नदियां हैं औरंग, तवा और सैर। नेक्स्ट है यहाँ पे ध्यान रखना है आपको कि अमरकंटक से दो नदियां निकलती है, एक तो है नर्मदा नदी और एक है सोन नदी। तो याद रखना है कि जो मध्य प्रदेश का अमरकंटक है यहाँ से दो नदियां निकलती है, एक तो निकलती है नर्मदा नदी और एक निकलती है सोन नदी, जिसको हमने गंगा नदी तंत्र के अंदर कवर किया था कि यह जो सोन नदी है यह गंगा नदी में जाके मिल जाती है। और नर्मदा नदी और सोन नदी यह दोनों नदियां ब्रंस घाटी से होकर बहती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ताप्ती नदी की, जिसकी लंबाई है 724 किलोमीटर। यह मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के निकट सतपुड़िया पहाड़ियों से निकलती है। तो याद रखना है कि ताप्ती नदी यह मध्य प्रदेश के सतपुड़ा पहाड़ियों से निकलती है और यह नदी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात से प्रवाहित होते हुए अरब सागर में जाकर मिल जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं माही नदी की, जिसकी लंबाई है पाँच किलोमीटर और इसका उद्गम होता है मध्य प्रदेश के धार जिले से। तो मध्य प्रदेश के धार जिले के समीप में है विंध्याचल पर्वत श्रेणी, यहीं से होता है माही नदी का उद्गम। यह मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात से बहते हुए यह नदी खंबात की खाड़ी में गिर जाती है।
यहीं पे आपको ध्यान रखना है कि जो माही नदी है यह भारत की एकमात्र ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। तो याद रखना है कि जो माही नदी है यह कर्क रेखा को दो बार काटती है। नेक्स्ट है गोदावरी नदी, जिसकी कुल लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। और गोदावरी नदी यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। तो याद रखना है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है गोदावरी नदी। गोदावरी नदी का उद्गम होता है महाराष्ट्र के नासिक जिले के त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। तो उद्गम महाराष्ट्र के नासिक जिले के त्र्यंबकेश्वर से होता है और ये दक्षिण पूर्व की ओर बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। नेक्स्ट है, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि जो गोदावरी नदी है इसकी प्रमुख सहायक नदियां है पेनगंगा, इंद्रावती और प्राणहिता, जिसमें इंद्रावती नदी जो है यह इंपॉर्टेंट नदी है, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि इंदिरा इंद्रावती नदी जो है यह किसकी सहायक नदी है, तो यह गोदावरी की प्रमुख सहायक नदी। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं कृष्णा नदी की। कृष्णा नदी यह प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। तो याद रखना है कृष्णा नदी यह प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी। इसका उद्गम महाराष्ट्र के महाबलेश्वर के पास से होता है। कृष्णा नदी महाराष्ट्र से होते हुए कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। नेक्स्ट है कृष्णा नदी, इसकी प्रमुख सहायक नदी है तुंगभद्रा, कोयना और भीमा। तो तुंगभद्रा नदी, कोयना नदी और भीमा नदी, यह है कृष्णा नदी की प्रमुख सहायक नदियां। कृष्णा नदी जल विवाद यह कृष्णा नदी के जल बंटवारे से संबंधित है, जो कि आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच सन उन्नीस सौ सत्तावन से चल रहा है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लें कि कृष्णा नदी जल विवाद किन किन राज्यों के मध्य है, तो यह है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र के मध्य, जो कि सन उन्नीस सौ सत्तावन से चल रहा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं महानदी, जिसकी कुल लंबाई है आठ सौ इक्यावन किलोमीटर। महानदी यह छत्तीसगढ़, ओडिशा की प्रमुख नदी है। तो याद रखना है महानदी छत्तीसगढ़ और ओडिशा की प्रमुख नदी है। महानदी का जो उद्गम है यह छत्तीसगढ़ के रायपुर के निकट सिहावा पहाड़ी से होता है। तो याद रखना है छत्तीसगढ़ के रायपुर के निकट सिहावा पहाड़ी से होता है महानदी का उद्गम। यह नदी आगे पूर्व की ओर बहते हुए उड़ीसा में प्रवेश करती है और डेल्टा का निर्माण करते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो यह है महानदी। यहीं पे आपको ध्यान रखना है कि एक तो है तेल नदी और एक है जोक नदी, जो कि महानदी की प्रमुख सहायक नदी है। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा हुआ है रेलवे के अंदर कि तेल नदी किस नदी की प्रमुख सहायक नदी है, तो यह हो जाएगी महानदी की प्रमुख सहायक नदी। नेक्स्ट है कावेरी नदी, और जो कावेरी नदी है यह कर्नाटक के कुर्ग के निकट ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से निकलती है।
तो याद रखना है कर्नाटक के कुर्ग के निकट ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से निकलती है कावेरी नदी और कर्नाटक तमिलनाडु से बहते हुए तिरुचिरापल्ली के निकट बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। तो ये हो जाएगी कावेरी नदी। यहीं पे आपको इम्पोर्टेंट बात याद रखनी है कि एक तो है अपने पास में गंगा नदी, एक है कृष्णा नदी, गोदावरी नदी, महानदी और कावेरी नदी। ये सभी नदियां डेल्टा का निर्माण करती है, जबकि भारत का सबसे बड़ा डेल्टा यह बनाती है गंगा तथा ब्रह्मपुत्र नदी। तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी मिलकर बनाती है भारत का सबसे बड़ा डेल्टा, जबकि भारत का दूसरा सबसे बड़ा डेल्टा यह बनाती है कृष्णा नदी और गोदावरी नदी। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो कावेरी नदी है इसे कहते हैं दक्षिण भारत की गंगा। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि दक्षिण भारत की गंगा किस नदी को कहा जाता है, तो यह कहा जाता है कावेरी नदी को। नेक्स्ट है अन्य प्रमुख नदियां। तो अन्य प्रमुख नदियों में हम सबसे पहले बात करने हैं स्वर्ण रेखा नदी की। तो स्वर्ण रेखा नदी यह झारखंड में बहने वाली एक पहाड़ी नदी है। तो याद रखना है झारखंड में बहने वाली एक पहाड़ी नदी है स्वर्ण रेखा नदी। यह नदी रांची के निकट छोटा नागपुर के पहाड़ से निकलती है और झारखंड से निकलकर ये पश्चिम बंगाल और ओडिशा से होते बंगाल की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। प्रसिद्ध शहर जमशेदपुर यानी जो टाटा नगर है यह स्वर्ण रेखा नदी के तट पर स्थित है। तो याद रखना है प्रसिद्ध शहर जमशेदपुर जिसे टाटा नगर के नाम से जाना जाता है, यह स्वर्ण रेखा नदी के तट पर स्थित। नेक्स्ट है लूनी नदी, और जो लूनी नदी है इसका उद्गम अजमेर के निकट अरावली पहाड़ियों के निकट स्थित नाग पहाड़ियों से होता है। तो अरावली पहाड़ियों के निकट स्थित नाग पहाड़ियों से होता है लूनी नदी का उद्गम, और ये राजस्थान से बहते हुए गुजरात के कच्छ में जाकर यह नदी विलुप्त हो जाती है। तो याद रखना है कि जो लूनी नदी है यह राजस्थान से होते हुए गुजरात के कच्छ के अंदर रण में यह नदी विलुप्त हो जाती है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि कौन सी नदी गुजरात के कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है, तो यह हो जाएगा लूनी नदी। आगे हम बात करते हैं यह नदी जो है यह साल्ट रिवर के नाम से भी जाना जाता है। तो लूनी नदी इसको साल्ट रिवर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है काली नदी, और जो काली नदी है इस नदी को शारदा और काली गंगा के नाम से भी जाना जाता है। तो याद रखना है शारदा और काली गंगा के नाम से जाना जाता है काली नदी को। काली नदी जो है यह नदी हिमालय में स्थित काला पानी नामक स्थान से निकलती है। तो याद रखना है हिमालय स्थित काला पानी नामक स्थान से निकलती है और यह उत्तराखंड उत्तर प्रदेश में होते हुए यह नदी घाघरा नदी के साथ मिल जाती है। काली नदी के बारे में इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है कि जो काली नदी है यह पूर्व की ओर नेपाल और भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्माण करती है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि नेपाल और भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्माण कौन सी नदी करती है, तो यह करती है काली नदी।
नेक्स्ट हम बात करते हैं पेन्नार नदी के बारे में। पेन्नार नदी जो है यह भारत की एक प्रमुख नदी है। तो याद रखना है पेन्नार नदी यह भारत की एक प्रमुख नदी है, यह किसी भी नदी की सहायक नदी नहीं है। पेन्नार नदी जो है यह कर्नाटक के नंददुर्ग पहाड़ी से निकलती है और पूर्व की ओर 970 किलोमीटर बहकर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो पेन्नार नदी के बारे में इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है आपको कि यह नदी भारत की एक प्रमुख नदी है और ये कर्नाटक के नंददुर्ग पहाड़ी से निकलकर पूर्व की ओर 970 किलोमीटर बहकर बंगाल की खाड़ी के अंदर गिर जाती है। तो यह थी हमारी प्रमुख नदियां जो कि थी हिमालयी नदियां, प्रायद्वीपीय नदियां और उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट अन्य नदियां थी, उनको भी हमने डिस्कस किया। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। साथ ही अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लेटेस्ट स्टडी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।